भगवान श्री कृष्ण ने बताए कल्यूग के पांच चौकाने वाले रहेस्य बात उस समय की है जब पांचों पांडवों को वनवास हो गया था वनवास जाने से पहले पांडवों ने भगवान श्री कृष्ण से पूछा है श्री कृष्ण अभी यह द्वापर यूग का अंत्काल चल रहा है आप हमें बताएं कि आने वाली कल्योग की चलिये गती क्या और कैसी होगी श्री कृष्ण जवाब देते हैं मैं तुम्हें इसका सीधासा उत्तर तो नहीं दे सकता लेकिन हां तुम पांचों हाई वन में जाओ और वन में जो कुछ भी दिखे मुझे आक मैं तुम्हें उसका कल्योग में प्रभाब बताऊंगा इसके बाद पांचों हाई वन में चले गए उन्होंने वन में जो देखा वा देखकर आश्चर्य चकित रह गए आखिर उन्होंने वन में क्या देखा और श्री कृष्ण ने क्या जवाब दिया यह जानने के लिए इसको अंत तक जरूर सुने श्री कृष्ण के कहे अनुसार पांचों हाई अलग-अलग दिशाओं में वन की ओर निकले युदिस्टा ब्रह्मन पर थे उन्होंने एक जगह पर देखा कि एक हाथी के दो सूंड थे यह देखकर युदिस्टा के आश्चर्य का ठिकाना नही रहा अर्जुन दूसरी दिशा में ब्रह्मन पर थे कुछ दूर जंगल में जाने पर उन्होंने जो देखा उसे देखकर वहवी आश्चर्य चकित रह गए वहां पर देखा कि कोई पक्षी है जिसके पंखों के ऊपर वेदों की रचनाएं की हुई है और वो पक्षी मुर् ने एक बच्चडे को जन दिया लेकिन जन के बाद में गाय बच्चडे को इतना चाट रही है कि उसका बच्चडा लहुलुहान हो गया है सेदेव भी ब्रह्मन पर थे तो उन्होंने चौथा आश्चर्य देखा उन्होंने देखा कि 6-7 कोई है जिसमें पानी है और बीच का एक कुवां खाली है बीच का कुवां काफी गहरा होते हुए फिर भी पानी नहीं है घोर आश्चर्य हुआ ऐसे कैसे हो सकता है नकुल भी ब्रह्मन पर थे और उन्होंने एक आश्चर्य जनक घटना देख एक पहाड के उपर से एक बड़ी सी चटान लुलकते हुए नीचे आ रही है वे कितने ही व्रिक्षों से टक्रा कर उनको नीचे गिराते हुए वे आगे बढ़ जाती है विशालकाई व्रिक्ष भी उस रोक ना सके इसके अलावा यह चटान कितनी ही अन्यच चटानों के साथ टक्राई फिर भी वह उसे रोक नहीं सके अंत में वहे एक अत्यंत छोटे पौधे का स्पर्ष होते ही स्थेर हो गई इसके बाद पाँचों भाई एकत्रत हुए और शाम को भगवान श्री कृष्ण को अपने अनुभव सुनाएं सबसे पहले युधिष्ठिर ने कहा मैंने तो पहली बार दो सूंद वाला हाथी देखा यह मेरे लिए तो बहुत ही आश्चर्य जनक था भगवान श्री कृष्ण कहते हैं धर्मरा जब तुम कलिकाल की सुनो कल्योग में ऐसे लोगों का राज्य होगा जो दोनों और से शोशन करेंगे बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ और मन में कुछ और होगा और कर्म कुछ और ऐसे ही लोगों का कल्योग में राज्य होगा तुम कल्योग आने से पहले तक राज्य कर लो। युदिष्टिर के बाद अर्जुन ने कहा मैंने जो देखा है वो तो कहीं ज्यादा आश्चर्य जनक था। मैंने देखा कि एक पक्षी के पंखों पर बेदों की रचनाय लिखी हुई है पर वो पक्षी मूर्दे का मास खा रहा है। कौन सा मनुष्य मरे और संस्था हमारे नाम पर हो जाए। हर जाती धर्न पर प्रमुख पदों पर बैठे विचार करेंगे कि कब किसका श्राधा हो और कौन कब किस पद से हटे और हम उस पर चड़ जाए चाहे कितने भी बड़े लोग हो परंतु उनकी द्रिष्टी धन औ हुलुहान हो जाता है। तुप्राधों की अमानत है और तुम्हारा यह शरीर मृत्तियों की अमानत है तुम्हारी आत्मा-पर-मात्मा की अमानत है इसलिए तुम्हारा अपने सास्वत संबंध को जानना आवश्यक है। भीम के बाद सैदेव ने पूछा कि श्री कृष्ण मैंने जो देखा मैंने यह देखा कि पांच साथ बड़े कुओं की के बीच एक गहरा कुओं बिलकुल खाली है। जबकि ऐसा संभब कैसे हो सकता है। भगवान श्री कृष्ण ने जवाब में कहा कल्यूग में लड़की क विवाह में मकान के उत्सब में छोटे बड़े उत्सबों में तो लाकों रुपे खर्च कर देंगे। परन्तु पडोस में ही यदि कोई भूखा प्यासा मर रहा होगा तो यह नहीं देखेंगे कि उसका पेद भरा है या नहीं। उनका अपना ही सगा भूख से मर जाएगा उसे देखते रहेंगे और दूसरी और मौज, मदिरा, मास, भक्षक, सुंदर्ता और जश्न में पैसे उड़ाएंगे किन्तु किसी के दो आसू पोचने में उनकी रुची ना होगी। कहने का तातपर्य यह है कि कल्योग में अन्नके भंडार होगे लेकिन लोग भूख से म परेंगे सामने बंगले में एशो आराम चल रहे होंगे लेकिन पास की जोपड़ी में आदमी भूख से मर जाएगा एक ही जगह पर असमानता अपने चरम पर होगी। सहदेव के बाद नकुर ने श्री कृष्न को बताया कि मैंने भी एक आश्चर्य देखा है कि एक बड़ का मन नीचे गिरेगा उसका जीवन पतित होगए यह पतित जीवन धन की सिलाव से नहीं रुकेगा नाहीं सत्ता के वृक्षों से रुकेगा किंतु हरी नाम के एक छोटे से पौध से हरी कीर्थन से मनुष्य जीवन रूपी पौधे का पतन हुना रुक जाएगा इसलिए भक्तों हरी भजन कल युग में मोक्ष पाने का एक मात्र उपाय है।